और बच्चा लोग कैसे हो? चलो चलते हैं कुछ नया सा करने। तो हाँ बच्चों, आज चलते हैं एक ऐसी अनोखी सी ट्रिक देखने जो अक्सर हम कभी-कभी इस परेशानी से फेस करते हैं। घर में हम कई बार लेडीज़ लोग तो ख़ास तौर से, या जेंट्स या कोई बच्चा, कई बार हम रिंग पहनने का शौक़ होता है, हाथों में rings बड़ी अच्छी भी लगती हैं, कई बार हम छोटी पहन लेते हैं रिंग, अब वो उतरती ही नहीं है। हालांकि मेरे हाथ में जो ये अंगूठी है वो इतनी टाइट नहीं है, चाहूँ तो मैं साबुन से उसे उतार सकती हूँ, उसे ऑयल लगाकर भी उतार सकती हूँ, लेकिन कई बार ऐसा हादसा होता है, रिंग इतनी टाइट हो जाती है कि हमें जाके ज्वेलर के पास जाकर उस रिंग को कटवाना तक पड़ता है। तो वो परेशानी कभी ना आए तो ये ट्रिक हमें पता होनी चाहिए। कब कभी किसी के साथ कोई परेशानी आ सकती है, हमें हर उस ट्रिक को समझना चाहिए कि कैसे हम बिना रिंग को कटवाए उस रिंग को कैसे निकाल सकते हैं एक छोटे से तरीके से, वो भी सुई धागे से, सुई धागा जो अक्सर हमारे घर में होता है। तो चलिए बच्चों, मैं आज आपको दिखाती हूँ एक बढ़िया सा तरीका जिससे टाइट से टाइट आपकी अंगूठी अगर हाथ में फंस गई है, अगर वो फिंगर सूज सी गई है, तो उसको हम कैसे निकालें। तो यहाँ देखिए, सुई और धागा है, बड़ा कमाल इसका। अब इस सुई को धीरे से रिंग के अंदर डाल दीजिए। सुई जितनी जगह तो रिंग के अंदर होगी ही सही। तो अब आप क्या करेंगे, सुई को ऊपर निकाल लीजिए। निकालने के बाद किसी से भी हेल्प लेकर उस सुई वाले पार्ट को पकड़ लीजिए। अब जो दूसरा पार्ट है ना, जो रिंग के अंदर से हमने निकाला है, उसको आप फिंगर पर लपेटते जाइए, लपेटते जाइए, लपेटते जाइए। जब आप इसको पूरा रैप करते जाएंगे, अक्सर आपने देखा होगा जब भी हमारी अंगूठी टाइट होती है तो वो उसमें नीचे, अंगूठी के नीचे काफ़ी स्वेलिंग होती है। स्वेलिंग की वजह से हमारी अंगूठी नहीं उतर पाती है। तो वो स्वेलिंग वाले पार्ट के ऊपर आप पूरा धागा लपेट लीजिए। माना कि थोड़ी देर के लिए पेशेंस आपको रखना होगा, अंगूठी में थोड़ा सा नीला नीला सा पड़ जाएगा, मतलब थोड़ा सा दर्द भी होता है, पर आप ऐसा करिए। फिर आप नीचे वाला, जो आपका सुई वाला पार्ट नहीं, जो नीचे वाला पार्ट है, अब आप उस छोर को किसी से पकड़ने की हेल्प ले लीजिए। अब जो सुई वाला पार्ट था ना, उसमें से सुई तो हटा दीजिए, उस धागे से अब आप खोल लीजिए, खोलते जाइए, मतलब इधर से आप लपेटते जा रहे थे, उधर से आप खोलते जाइए। बस धीरे धीरे जब आप खोलते जाएंगे, जब जैसे जैसे खोलते जाएंगे उस धागे को, आप देखेंगे अंगूठी उस धागे के साथ ही धीरे धीरे नीचे खसकती जा रही है, क्योंकि स्वेलिंग वाला पार्ट कम हो गया। अब धीरे धीरे उस पर धीरे धीरे अंगूठी धागे की सहायता से नीचे उतरती चली जाएगी।
ये देखिए, बड़ा ही कमाल का ट्रिक है, लेकिन बहुत ही अमेजिंग है। किसी के साथ भी ये हो सकता है, कभी भी किसी की अंगूठी हाथ में फंस सकती है, उसे हम इस तरीके से निकाल सकते हैं। ये देखिए, फिंगर की हालत थोड़ी ख़राब सी हो गई है क्योंकि धागा लपेटने से वो नीली सी पड़ गई है, लेकिन कोई बात नहीं, दो मिनट उसे रब कीजिए, वो फिंगर आपकी नॉर्मल हो जाएगी। पर यकीन मानिए, आप बहुत बड़े खर्चे से बच गए। आप ज्वेलर के पास जाते, आपकी अंगूठी कट जाती, फिर कटने के बाद आपको दोबारा उसे बनवानी पड़ती। तो इतनी सारी टेंशन आपको मैंने मिनटों में ख़त्म करवाई है। कैसी लगी बच्चों ये ट्रिक, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करने में कोई कंजूसी ना कीजिए।